राधे राधे दोस्तों, कैसे हैं आप सब? दोस्तों, आटा हम सभी के घरों में मड़ा जाता है, सभी के घरों में रोटी बनाई जाती है, लेकिन रोटी बनाते समय कुछ छोटी ऐसी गलतियां कर दी जाती हैं जिनसे घर में गरीबी और दरिद्रता आ जाती है। यह छोटी सी गलती आप पर बहुत भारी पड़ सकती है। यह छोटी सी गलती घर को स्वर्ग से नर्क बना सकती है। आज हम आपको कुछ ऐसी गलतियों के बारे में बताने जा रहे हैं जो रोटी बनाते वक्त या आटा गूंथते वक्त अधिकतर सभी घरों में अनजाने में की जाती है और इन्हीं गलतियों का दंड जीवन भर भुगतना पड़ता है। तो आइए दोस्तों, जानते हैं कौन सी ऐसी गलती है जिन्हें रोटी बनाते वक्त, आटा गूंथते वक्त भूल कर भी नहीं करना चाहिए। दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले वीडियो को लाइक कर अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर जरूर करें और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को भी जरूर दबाएं। दोस्तों, आटा गूंथते वक्त अधिकतर घरों में नमक मिलाया जाता है जिससे खाना अच्छी तरह से पच जाए, लेकिन यही आप गलती कर बैठते हैं क्योंकि जब भी घर की पहली रोटी बनाई जाती है तो वह गौ माता के नाम की निकाली जाती है। माना जाता है गौ माता का ग्रास निकाले बिना रोटी खाने से दोष लगता है। ऐसा करने से देवी देवता रुष्ट हो जाते हैं, माँ अन्नपूर्णा नाराज हो जाती हैं। इसलिए हमेशा सदैव जब भी रोटी बनाएं तो पहली रोटी गौ माता के लिए निकालें, लेकिन गौ माता के लिए कभी भी नमक के आटे की रोटी नहीं निकाली जाती। इसलिए आटा मलते वक्त कभी भी नमक का आटा ना मलें। गौ माता की रोटी बनाने के बाद आप आटे में नमक मिला सकते हैं। रोटी बनाने के लिए लोई बनाई जाती है और यहाँ अधिकतर लोग गलती कर बैठते हैं। लोई बनाएं तो, लेकिन लोई को एकदम गोल ना बनाएं, क्योंकि जो लोई गोल लोई होती है जिस पर उंगलियों की छाप नहीं होती, यह पिंड माना जाता है और पिंड पर पितरों का अधिकार होता है। अगर आप पिंड बनाकर यानी कि बिना उंगलियों की छाप की लोई बनाकर उससे रोटी बनाते हैं और उस रोटी का सेवन करते हैं तो इसका मतलब है आप पितरों के हिस्से का सेवन कर रहे हैं। इससे आपको पितृदोष लग सकता है। इसलिए जब भी आप लोई बनाएं तो लोई बनाने के बाद लोई पर उंगलियों की छाप जरूर लगाएं और उसके बाद ही उस लोई से रोटी बनाएं। इससे आपको पितृदोष नहीं लगेगा।
रोटी बनाते वक्त तीसरी सबसे बड़ी गलती यह होती है कि जब एंड में आटा बच जाता है, जितना भी आटा बचे, छोटा आटा बच रहा है तो उसकी छोटी रोटी ही बनाकर रख ली जाती है। ऐसा करना बहुत बड़ी गलती होती है और इसका भुगतान आपको जीवन भर करना पड़ सकता है। जब भी आप रोटी बनाएं तो आखिर की रोटी, या तो आप सामान्य जितनी रोटी बनाते हैं उतनी ही बड़ी रोटी बनाएं या उससे थोड़े बड़े साइज की रोटी बनाएं, लेकिन छोटी रोटी आखिर में कभी भी ना बनाएं। धर्मशास्त्रों के अनुसार आखिरी रोटी पर कुत्ते का अधिकार होता है। आखिरी रोटी कुत्ते को डालनी चाहिए, लेकिन अगर आपके घर के आसपास कुत्ता नहीं है, आप कुत्ते को रोटी नहीं भी डाल सकते, तो भी भूल कर भी आखिरी की रोटी छोटी ना बनाएं। माना जाता है आखिरी की रोटी छोटी बनाने से परिवार पर संकट आता है और परिवार की खुशियां छिन जाती हैं। इसलिए आपका अगर आटा थोड़ा बचा हुआ है तो आप आखिरी की रोटी के लिए एक सामान्य रोटी जितना आटा निकाल दें और जो छोटा आटा है उसे आखिरी से पहले रोटी बना लें। रोटी बनाते वक्त जो चौथी गलती की जाती है वह होता है चप्पल पहनकर रोटी बनाना। आजकल सभी घरों में खड़े होकर रोटी बनाई जाती है और चप्पल पहनकर महिलाएं रोटी बनाती हैं। ऐसा करने से दोष लगता है। रोटी बनाना माँ अन्नपूर्णा की पूजा करने जैसा है, इसलिए भूलकर भी चप्पल पहनकर रोटी नहीं बनानी चाहिए। रोटी बनाते वक्त जो पांचवी गलती की जाती है वह होता है आटे को बीचों बीच में से तोड़ना। आटे को जो आपने आटा मल कर रखा है उसमें से आप किनारे पर से रोटियों के लिए आटा तोड़ें, बीच में से भूलकर भी ना तोड़ें। बीच में से आटा तोड़ने से परिवार पर कष्ट पड़ता है। दोस्तों, यह कुछ ऐसी गलती है जो जाने अनजाने में अधिकतर घरों में की जाती है और यही गलती परिवार पर कष्ट और संकट का सबसे बड़ा कारण होती है और इनकी वजह से घर में दरिद्रता आती है। माँ अन्नपूर्णा नाराज हो जाती हैं और घर में अन्न धन की कमी होती है। इसलिए इस बातों का विशेष ध्यान रखें। उम्मीद है आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई होगी। Please like, share and subscribe. जल्द ही मिलते हैं एक और नए यूजफुल वीडियो के साथ। तब तक के लिए नमस्कार। Thanks for watching. Radhe Radhe.